इम्यूनिटी क्या होती है? जो किसी भी फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट हमारी बॉडी जो रेजिस्टेंस उत्पन्न करती है, रेजिस्टेंस उत्पन्न करती है, उसे हम इम्यूनिटी कहते हैं। इम्यूनिटी दो तरह की हो सकती है, इनेट इम्यूनिटी होगी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी होगी। इनेट कहने से ही पता चलता है बाय बर्थ, एक्वायर्ड मतलब आफ्टर बर्थ, मतलब बर्थ के बाद जो इम्यूनिटी हमें मिलेगी उसे हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहेंगे। इनेट इम्यूनिटी, इनेट इम्यूनिटी को कॉन्जेनाइटल इम्यूनिटी भी कहा जाता है या इसे नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी बोला जाता है। इनेट मतलब बाय बर्थ, मतलब जन्म से पहले हमें जो जन्म लेने से पहले जो इम्यूनिटी हमें मिल जाए उसे हम इनेट इम्यूनिटी कहते हैं। इसे नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी भी बोला जाता है। नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी इसलिए बोला जाता है कि किसी भी फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट यह काम कर सकता है, किसी भी स्पेसिफिक रूप से फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट जो है काम नहीं करेगा। कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स यदि हमें इन्फेक्ट करने की कोशिश करता है तो उसके अगेंस्ट इनेट इम्यूनिटी काम करेगी, मतलब किसी के लिए स्पेसिफिक रूप से यह काम नहीं करेगी। इनेट इम्यूनिटी ऐसी इम्यूनिटी जो बाय बर्थ मिले, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनिटी हमें प्राप्त करनी होती है, जो इम्यूनिटी हमें लेना पड़ता है, एक्वायर्ड करना पड़ता है, उसे जो है उसे हम एक्वायर्ड या एडप्टिव या स्पेसिफिक इम्यूनिटी कहते हैं। स्पेसिफिक क्यों कहते हैं? स्पेसिफिक इम्यूनिटी इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि किसी भी फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट वह स्पेसिफिक रूप से काम करती है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो है आफ्टर बर्थ मिलती है। A for acquired, A for antibody, मतलब ऐसी एंटीबॉडी जो हमें आफ्टर बर्थ मिले, जो एंटीबॉडी हमें आफ्टर बर्थ मिले, ऐसी इम्यूनिटी जो हमें आफ्टर बर्थ मिले उसे हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो तरह से हो सकती है, एक होगा एक्टिव इम्यूनिटी और दूसरी होगी पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी मतलब जिसे हमें एफर्ट करके, जिसके लिए हमें एफर्ट करना पड़े, मतलब सेल्फ बनाए, हम खुद से बनाए, ऐसी इम्यूनिटी जो हमें खुद से बनाना पड़े उसे हम एक्टिव इम्यूनिटी कहेंगे, एक्टिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी बोलेंगे। ऐसी इम्यूनिटी जो हमें खुद से बनाने की ज़रूरत नहीं है, बना बनाया मिले, उसे हम पैसिव इम्यूनिटी बोलेंगे, पैसिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी। इसे हम नॉन सेल्फ कर सकते हैं, इसके लिए हमें एफर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक। एक्टिव इम्यूनिटी जो है दो तरह की हो सकती है, नेचुरल रूप से हमें मिलेगा और एक आर्टिफिशियल, मतलब एक्टिव इम्यूनिटी बनाया तो हमने है तो एक नेचुरल रूप से हमें मिलेगा, और एक्टिव इम्यूनिटी मतलब हम बनाए हैं लेकिन हमसे बनवाया जाएगा, फिर से यदि आर्टिफिशियल रूप से बनाया बनवाया जाए तो उसे हम आर्टिफिशियल एक्टिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहते हैं, ठीक है। अब जैसे नेचुरल की यदि हम बात कर ले, नेचुरल नेचुरल की यदि हम बात कर ले, नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी की बात कर ले, तो जैसे नेचुरल इन्फेक्शन हो गया, जैसे कॉमन कोल्ड होता है तो नेचुरली रूप से काम करने वाला एक्टिव इम्यूनिटी, ठीक है। अब आर्टिफिशियल मतलब हमसे बनवाया जाए, ऐसी आर्टिफिशियल इम्यूनिटी मतलब बनाया तो हमने ही है लेकिन हमें बनवाया गया है, ठीक है, तो उसे हम आर्टिफिशियल कहेंगे। जैसे वैक्सीन हो गया, वैक्सीनेशन के लिए जो जैसे पोलियो वायरस दिया जाता है या टेटनस के लिए जो दिया जाता है, पोलियो वायरस के अगेंस्ट जो वैक्सीन लगाया जाता है या टेटनस के लिए जो अगेंस्ट जो वैक्सीन लगाई जाती है, ठीक है, उसे हम आर्टिफिशियल मतलब हमने ही बनाया है लेकिन हमसे बनवाया गया है, तो आर्टिफिशियल रूप से, ठीक है, तो उसे जैसे इसका एग्जाम्पल है पोलियो और टेटनस। और उस दूसरी जो है एक्वायर्ड इम्यूनिटी के पैसिव मतलब नॉन सेल्फ, जो हमने नहीं बनाया है, मतलब बना बनाया हमें मिले, बना बनाया हमें मिले, ऐसी इम्यूनिटी जिसके लिए हमें एफर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यह एक नेचुरल रूप से भी मिल सकता है और आर्टिफिशियल रूप से मिल सकता है। नेचुरल रूप से कैसे मिलेगा, बना बनाया तो है, मदर से कैसी नेचुरली रूप से हम लोग कनेक्ट होते हैं, तो मदर्स के हो सकते हैं प्लासेंटा के थ्रू ही से आईजी एंटीबॉडी जो है आईजीजी मिलती है फीटस को, मतलब नेचुरल इम्यूनिटी, ऐसी इम्यूनिटी जो प्लासेंटा से फीटस को मिल जाए मदर के द्वारा, उसे आईजीजी नेचुरल इम्यूनिटी होती है। और कौन सी इम्यूनिटी मिलती है, तो आईजीजी मिलती है मदर्स के द्वारा। जो है जैसे हम दूध पीते हैं, दूध पीते हैं, मदर्स का दूध पीते हैं, माँ का दूध पीते हैं, तो उसमें जो है एंटीबॉडी ए पाया जाता है, उससे भी हमें एंटीबॉडी मिल जाती है। तो यह नेचुरल रूप से मिलती है, इन्फेंट को जो है एंटीबॉडी ए मिल जाता है, ठीक है। अब आर्टिफिशियल रूप से, तो आर्टिफिशियल जो है कौन देंगे, आर्टिफिशियल रूप से जो है पैसिव इम्यूनिटी आर्टिफिशियल रूप से ये डॉक्टर्स देंगे। जैसे स्नेक ने बाइट कर लिया तो उसके अगेंस्ट क्या देंगे, एंटीवेनम देंगे। मतलब ऐसी इम्यूनिटी जो बनाई बनाई हो पहले से, पैसिव इम्यूनिटी बोलेंगे, उसमें भी आर्टिफिशियल इम्यूनिटी मतलब आर्टिफिशियल रूप से यह कौन लगाएंगे, डॉक्टर लगाएंगे। तो जैसे स्नेक ने बाइट कर लिया तो उसके अगेंस्ट जो है एंटीवेनम देंगे।